नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। दोस्तों, पितृपक्ष में अगर आपने पूरे 15-16 दिनों तक उपाय नहीं भी किया है तो सिर्फ एक दिन या पाँच दिन भी उपाय करते हैं तो पितृदेव की कृपा आप पर मिल जाती है। आप चाहें तो पाँच दिन लगातार उपाय कर सकते हैं या फिर सिर्फ अमावस्या के दिन भी कर सकते हैं। पितरों के निमित्त एक दिया जरूर जलाइए अपने घर के मुख्य द्वार पर। वो भी उनका जो दिया का मुंह का सिरा है वो दक्षिण दिशा की ओर होगा और इस दिए में दो लौंग जरूर डालिएगा और दिए के नीचे थोड़े से पुष्प या अक्षत रखिएगा। ऐसा करने से आपके जो पितृदेव है बहुत प्रसन्न होते हैं और उनको बहुत शांति मिलती है कि आपके मन में उनके प्रति श्रद्धा है। बस उन्हें यही देखना होता है आप उन्हें कितना याद करते हैं। तो पितरों की कृपा होना बहुत ज़रूरी है। पितृपक्ष में आप भले ही भगवान की, अगर आप पितृपक्ष पालन कर रहे हैं तब भगवान की पूजा मत कीजिएगा, लेकिन अगर पालन नहीं कर पा रहे, नहीं कर रहे हैं, आपने मान लेते हैं गया में पिंडदान दे दिया है, तब ऐसे में आप अगर आपके आसपास पीपल का वृक्ष है तो रोज़ शाम में एक दिया सरसों के तेल का दो लौंग डालकर या फिर एक चुटकी तिल डालकर जरूर जलाइए। एक बाती होगी रुई की, एक बाती चूँकि नहीं जलता तो उसके साथ छोटी सी पतली सी बाती रख दीजिएगा, लेकिन जलेगा एक ही सिरा। और ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जितना ज़्यादा हो जप करें। इससे पितृदेव को शक्ति मिलती है और वो देवत्व को प्राप्त होते हैं। पितृदेव जब देवता हो जाएंगे, देवत्व को प्राप्त हो जाएंगे तो आपको आशीर्वाद तो देंगे ही। ऐसा शिवालय जहाँ रात के समय या फिर सुनसान जगह पे है, वहाँ थोड़ा अंधेरा हो जाता है, वहाँ पे अगर पितृपक्ष में आप एक दिया सरसों के तेल का नियमित रूप से जलाते हैं तो इससे भी पितृदेव प्रसन्न होते हैं। देवों के देव महादेव जो पितृदोष भी दूर करते हैं। आपको कुछ समझ में ना आए, जीवन में बहुत परेशानियां हैं, तमाम कार्य पूरे नहीं हो पा रहे हैं, तब ऐसे में पांच प्रकार के फल ले जाकर शिवलिंग के पास अर्पित कर दें और उनसे प्रार्थना करें, प्रभु जीवन में कोई भी दोष हो, संकट हो, उसे दूर करें। इस पितृपक्ष में जरूर आप उपाय कीजिएगा, आपको लाभ होगा। आप चाहें तो पीपल के वृक्ष के नीचे जड़ में भी एक लोटा जल लें, उसमें एक चम्मच दूध डालें, एक चुटकी काला तिल डालें, थोड़ा सा मिश्री डालें, सफ़ेद पुष्प जिसमें कम खुशबू हो ऐसा पुष्प लीजिएगा, ले जाकर पीपल के जड़ में अर्पित करें। पितृदेव बहुत प्रसन्न होंगे और आपके तमाम जो दोष हैं, पितृदोष, राहु केतु परेशान कर रहे हैं, ग्रहण दोष है या फिर काल सर्प दोष है, उनसे भी मुक्ति मिल जाती है। तो पितृदेवों के निमित्त मुख्य द्वार पर दक्षिण दिशा की ओर दीपक जलाएं। संभव हो तो पीपल के नीचे दीपक जलाएं और भी ज़्यादा संभव हो पास शिवालय हो तो वहाँ भी दीपक जलाएं। जीवन में खुशियाँ आते हुए जरूर देखिएगा। हर हर महादेव।